असलानेकम जी पटापेंटल ओफ फिजिक्स हैली डे रैजिलिक वालकर का टैन्थ डीशन है चैप्टर सेवन चार रहा है कानेटिक इनर्जी एंड दा वर्क प्रॉब्लम वो नूमबर 43 है वो कहता है पांच न्यूटन की फोर्स एक्ट करती है पंदरा केजी की बाड़ी पे पावर पी फोर पावर और पावर होती है एफ वी के बराबर तो हमने एफ वी लगा दिया अब हम यहां से विलास्टी को अगर सोचे तो यह वी एफ बराबर है वी आई प्लस ए थी अब हम जानते है निशली एटरेस्ट है तो इब्तदाई विलास्टी तो जीरो हो गया एक ही जगह क्या लगा जा सकता है एफ बटा एम वो लगा दिया ती तो साथ में आना है याना ना तो यहां से टूल क्या बाद देगा एफ स्केर बटा एम इन्टू टी टी वो मैंने ले लिए एस स्केर भी कॉंस्टन्ट है और आपके पास एम बी खिब 0 seconds से 1 second के बीच में देखना है work done तो पहले अब आपके पास जो condition है उसमें हम tool लगा देंगे F की value भी M की value भी T2 और T1 की value लगा दी तो 0.83 का फिर second second के अंदर देखेंगे तो 1 से 2 के दूरी के आप 1 second से 2 second के बीच का work देखना है तो second second तो तब ही बनेगा ना तो वो आपके पास F की value लग गी M की value लग गी 2 और 1 के दर्मियान के T2 माइनस T1 के value डाग के 2.5 जोल आजएगा इसी तरीके से यह आपके बाद 3rd second है तो आपने 2 और 3 के दर्मियान की जो 2 second के बीच में work दन हुआ है वो निकालना है तो आप कह सकते हैं T2 3 second है T1 आपका 2 second है वो values डाल जाएगी तो 4.2 जोल हो जएगा तो पहले second में इतना work हुआ दूसरे second में इतना work हुआ तीसरे second में इतना work हुआ instantaneous power की बात करें तो हम जानते है FV होता है यह 0 plus 80 0 इसलिए क्योंके initial velocity क्या है rest पे है और यह वी आई क्या होज़ेगा 0 होज़ेगा और एक ही जएगा F by M T आज़ेगा यहां पर F square T by M आज़ेगा F भी पता है instantaneous time भी उसने का है ना कि third second के अंदर तो CT 3 second आज़ेगा M आज़ेगा तो 5 W आज़ेगा तो 5 W उसकी वर्क करने की ज़सलाइयत है 5 W की होगी तो यह जिना हमारे पास solution है अगर आपके इसमें के बात पूछने हो doubt हो तो नहीं चक्मेट्स में पूछ सकते हैं वडियो अच्छी लगी हो तो वडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा चैनल को सबस्क्राइब कर दीजिएगा अब तक के लिए इतना ही बकिया इंशाला हम नेक्स देखेंगे ओके अलाफेस